स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi technical course में। दोस्तों जैसे एग्ज़ाम की नोटिस आ गई है, सबको मालूम होगा कि एग्ज़ाम एक तारीख से लेकर पाँच अगस्त के बीच आपका प्रैक्टिकल चलेगा और आठ तारीख से लेकर तीस अगस्त तक आपके CBT EXAM PAPER चलेंगे। अब आपके नोटिस में ये भी आ चुका है कि आपके जो थ्योरी के क्वेश्चन होंगे थर्टी एट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एम्पलाईेबिलिटी स्किल के आपके पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वर्कशॉप कैलकुलेशन के छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ड्राइंग के क्वेश्चन छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे, जो क्वेश्चन जो एक सौ पचास नंबर के टोटल आएगा। प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, यानी सेवेंटी फाइव क्वेश्चन में से डेढ़ सौ पूर्णांक का आपका पेपर रहेगा। थ्योरी के क्वेश्चन सेवेंटी फाइव रहेंगे, वर्कशॉप के नम बारह नंबर का रहेगा, ड्राइंग का बारह नंबर का रहेगा, पचास नंबर का एम्पलाईेबिलिटी स्किल का रहेगा। तो आप लोग बिल्कुल तैयारी करना चालू कर दो। किसी भी प्रकार के डाउट हो तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी गई है, वो वीडियो को देख लेना, कंप्लीट प्रोसेस बता दिया गया है। डीजीटी ने नया लेटर जारी कर दिया है आपके एग्जाम से रिलेटेड, तो आप लोग उसको बिल्कुल देखिए। और आज के इस वीडियो में सेकेंड ईयर के स्टूडेंट फिटर से हो आप, तो बिल्कुल वीडियो देखना। बीस क्वेश्चन का सोल्यूशन बताया जाएगा। इसके बाद एम्पलाईेबिलिटी स्किल के भी आपको वीडियो मिलना चालू हो जाएंगे। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पर। लिखा है लैपिंग टूल में प्रदान किया गया स्लिट का उद्देश्य क्या है। लैपिंग टूल में प्रदान किया गया स्लिट का उद्देश्य क्या होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा बी नंबर होगा, विस्तार के लिए। चैनल पे दोस्तों नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि किसी प्रकार की नोटिफिकेशन आए तो आपके पास जरूर पहुंचे। अगला क्वेश्चन है, इस ऑपरेशन का नाम बताइए। यहाँ पे कुछ काम चल रहा है, इस काम का नाम बताना है। जैसे पहला दिया है आंतरिक रिंग लैपिंग, बी नंबर दिया है बाहरी रिंग लैपिंग, सी नंबर दिया है आंतरिक सिलेंडर की लैपिंग, और अगला दिया गया है डी नंबर दिया है लैपिंग लार्ज डायामीटर। ठीक, lapping large diameter, right answer D number होगा लैपिंग लार्ज डायामीटर। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, निमी पैटर्न से आधारित क्वेश्चन पेपर है, आप लोग इनको रट लो बिल्कुल। अगला क्वेश्चन दिया, कास्ट आयरन और अलाव मटेरियल की हेनिंग करने के लिए किस प्रकार के अपघर्षक का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए हीरा, option B boron carbide, option C silicon carbide, option D aluminium oxide. ठीक, थर्टी फोर नंबर का करेक्ट आंसर होगा सी नंबर होगा सिलिकॉन कार्बाइड।
अगला क्वेश्चन दिया गया है, सरफेस हार्डनिंग के किस विधि में सतह स्केल मुक्त होती है? ठीक, ऑप्शन ए जैसे दिया है नाइट्रेटिंग, ऑप्शन बी दिया है केस हार्डनिंग, ऑप्शन सी दिया है फ्लेम हार्डनिंग, ऑप्शन डी दिया है इंडक्शन हार्डनिंग। इसका जो करेक्ट आंसर होगा थर्टी फाइव का डी नंबर होगा, इंडक्शन हार्डनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, थर्टी सिक्स नंबर दिया गया है, यदि स्टील को क्रिटिकल तापमान तक गर्म किया जाता है और भट्टी में बहुत धीरे धीरे ठंडा किया जाता है तो उस प्रक्रिया का नाम क्या है? ऑप्शन ए है एनिलिंग, ऑप्शन बी दिया हार्डनिंग, ऑप्शन सी दिया टेपरिंग, ऑप्शन डी दिया नॉर्मलाइजिंग। इसका जो करेक्ट आंसर होगा ए नंबर होगा एनिलिंग। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है, स्टील घटक की संरचना को परास्कृत करने की प्रक्रिया क्या है? Option A tapering, option B annealing, option C hardening, option D normalising. इसका करेक्ट आंसर होगा बी नंबर एनिलिंग। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, गर्म साल्ट बथ में कौन सा सरफेस हार्डनिंग की विधि की जाती है? ऑप्शन ए दिया नाइट्रेटिंग, गैस कार्बोरेसिंग, पैक कार्बोरेसिंग। इसका करेक्ट आंसर होगा जो वो होगा डी नंबर होगा liquid carburising. Correct answer D number. अगला क्वेश्चन जैसे थर्टी नाइन नंबर दिया है, यक्स के चिन्हित भाग का नाम बताना है। ये आपको भाग का नाम यानी डायग्राम दिख रहा है, यक्स से चिन्हित है, इसका नाम बताना है। ठीक, ऑप्शन दिया है यहाँ पे टेपर सॉफ्ट, स्पाइन सॉफ्ट, दांतेदार सॉफ्ट, स्क्रू पिच गेज। इसका करेक्ट आंसर होगा स्क्रू पिच गेज। अगला क्वेश्चन दिया गया है फोर्टी नंबर, किस की आयताकार क्रॉस सेक्शनल होता है जो शाफ्ट और हब दोनों पर कटे की वे में फिट होता है? ऑप्शन है सन की, ऑप्शन बी फेदर की, ऑप्शन सी दिया फ्लैट सेडल की, ऑप्शन डी दिया हेलो सेडल की। इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ए नंबर सन की। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है, टेपर्ड शाफ्ट पर फिटिंग के लिए कौन सी उपयोग की जाती है? जो टेपर शाफ्ट होती है उसमें जो हम लोग चाबी यानी की का यूज करते हैं, कौन सी की होती है? उसका राइट आंसर होगा सी नंबर होगा वुडरफ की। अगला question 42 number, circular taper key का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जो सर्कुलर टेपर की होती है उसका यूज लाइट ड्यूटी ट्रांसमिशन में यूज करते हैं। Right answer A number correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जिसे दिया गया है यहाँ पे, शाफ्ट के साथ घूमने की अनुमति दिए बिना प्लेन बेयरिंग को कैसे पोजीशन पे रखा जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा सी नंबर होगा, की या स्क्रू द्वारा। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है, इसका नाम क्या है? 44 नंबर दिया है, इसका नाम बताना है। इसका राइट आंसर होगा, ये आपको डायग्राम भी दिख रहा होगा, इसका नाम ये होगा कि flat saddle key. Correct answer is A number होगा। अगला क्वेश्चन जैसे दिया है, अब यहाँ पे बताना आपको इस की का नाम क्या है। यहाँ पे एक की दी गई है, एक्स के रूप में चिन्हित है, इसका नाम बता देना है। इसका भी करेक्ट आंसर सी नंबर हो जाएगा, गिव हेड की। जिसे नेक्स्ट दिया गया है 49 का। 49 के दिए इस स्क्रू ड्राइवर का नाम, यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर भी दिया, इसका नाम बताना है। और आपको ये मालूम होगा कि ये स्क्रू ड्राइवर जो है हॉफसेट स्क्रू ड्राइवर है।